Hey guys welcome और अगेन welcome back. ये वाला मेकअप लुक मैंने जो है स्पेशली हॉस्टलर्स के लिए किया है, जो आउटिंग पे जाते हैं। आउटिंग बहुत ही स्पेशल डे होता है सारी हॉस्टलर्स के लिए। तो सबसे पहले मैंने टोनर लगाया, उसके बाद एलोवेरा जेल लगा लिया। यहाँ पर कोई प्राइमर नहीं लगा रही हूँ। अब सीधे मैं फाउंडेशन या फिर बीबी क्रीम जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो आप अप्लाई कर लो। ब्रश से, हैंड से, ब्लेंडर से, जो कुछ भी है आपके पास उससे आप अप्लाई कर लो बेफिक्र। फेस पे और गले पे ज़रूर लगाना, गले को पड़ोसी समझ के मत छोड़ना और गले के पीछे भी लगा लेना। और फिर उसके बाद आईब्रोज़ को मैं करूँगी। आईब्रोज़ तो बिल्कुल ही आपको करनी है, इससे आपके फेस का लुक बहुत ज़्यादा एनहेंस और बहुत अच्छा हो जाता है। ब्रोज़ को पहले कॉम कर लो, फिर उसके बाद आप इसे लाइन करके फिल कर लो अच्छे से। फिल करने के बाद दोबारा से एक बार कॉम कर लो, बस you are ready with your brows. Then उसके बाद मैं इसी ब्रो पेंसिल से अपनी आइज़ को भी आउटलाइन कर रही हूँ और फिर आईलिड्स आईलिड्स को भी लाइनर की जगह इसी को ही मैं अप्लाई कर लूँगी। फ़िक्र बिल्कुल मत करो, जैसी भी लाइन बन रही है उसको ड्रॉ कर लो, क्योंकि बाद में जब हम आई शेडो लगाएंगे तो वो उसके साथ ब्लेंड हो जाएगा और स्मज सा लुक देगा। फिर उसके बाद मैं यहाँ पे मस्कारा लगा रही हूँ। मस्कारा मैंने एक कोट पहले लगा दिया था, फिर उसके बाद डबल कोट लगा रही हूँ ताकि आइज़ और बड़ी बड़ी खुली हुई और फिर लैशेस ज़्यादा फुलर लगें। फिर उसके बाद मैं लिप्स पे न्यूड सी एक पिंकिश लिपस्टिक लगा रही हूँ। Then उसी न्यूड कलर को मैं अपने चीक्स पर एज अ ब्लश अप्लाई करूँगी। थोड़ा सा नोज़ पे भी टिंट की तरह अप्लाई कर लूँगी, चिन पे भी अप्लाई करूँगी और इसी को अपनी फिंगर में थोड़ा सा लेके अपनी आईलिड्स के ऊपर भी एज आई शेडो अप्लाई कर लूँगी। तो जो पहले हम लोगों ने अपनी वाटर लाइन को और आईलिड्स को आउटलाइन किया था वो सब स्मज हो जाएगा और सब अच्छा लगेगा, मोटा पतला जो भी है सब बराबर हो जाएगा। और इस ब्लश को भी मैं ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। आपके पास ब्लेंडर, हैंड जो भी है उससे आप ब्लेंड कर लो अच्छे से। बस आप ये ध्यान देना कि कहीं भी हल्का सा भी ज़्यादा कम ना हो, बराबर से अच्छे से ब्लेंड कर लेना। यहाँ पे मैं बहुत अच्छे से ब्लेंड कर ले रही हूँ ताकि एकदम नेचुरल सा फिनिश आए, एकदम ब्लश्ड पिंक सी लगूँ। और जब आप हॉस्टलर होते हो तो आपकी स्किन वैसे भी अच्छी होती है, ग्लो कर रही होती है, तो आपको ज़्यादा हाइलाइटर की नीड भी नहीं होती है। बस हल्का फुल्का मेकअप हो जाए और you are ready to go. मैंने भी हॉस्टल लाइफ जो है इंजॉय की है, इसलिए मुझे पता है आउटिंग कितनी इंपॉर्टेंट होती है, इसलिए मैंने सोचा क्यों ना हॉस्टलर्स के लिए एक मेकअप ट्राई किया जाए। अब मैं थोड़ा सा ये लेकर के लिपस्टिक को अपनी आइज़ के ऊपर भी लगा रही हूँ। और आप लोग गर्मियों में ये मेकअप करो, सुबह से शाम तक आउटिंग में एकदम अच्छे दिखोगे। किसी से भी मिलने जाओ, फ्रेंड्स के साथ घूमने जाओ, मूवी जाओ, एकदम मज़ा आ जाएगा आपको ये वाला मेकअप लुक करके। और बस फिर थोड़ा सा मैं पाउडर लूँगी लास्ट में, उसे अपने टी जोन पे अप्लाई कर लूँगी। चाहो तो पूरे फेस पे कॉम्पैक्ट अप्लाई कर लो, नहीं तो सिर्फ टी जोन पे ही अप्लाई कर लो। बस ये हो गया रेडी टू गो। और मुझे थोड़ी लिपस्टिक अब लाइट लग रही थी अपने ऊपर, तो मैंने डार्क कलर की लगा ली और बाद में ये कॉम्पैक्ट दिखा दिया। बस फिर और फाइनल लुक देख लो। और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और मोर वीडियोस के लिए नीचे कमेंट डाउन करो, जैसी वीडियोस बोलोगे वैसी बता दूंगी। हेयर स्टाइल की जो भी आपको चाहिए आप बता दो। और ये मेकअप लुक शादीशुदा लेडीज़, न्यूली वेड और जो भी जल्दी में हो, कहीं घूमने जाना हो, तो ये वाला मेकअप लुक आप लोग दस मिनट के अंदर या पाँच मिनट के अंदर आराम से कर।